The largest number which divides 70 and 125, leaving remainders 5 and 8 respectively. तो लार्जेस्ट नमबर पता करना है which divides, जो divide करता है किसको 70 और 125 को. तो जो remainder हैं वो कितने आते हैं 5 और 8. यानि एक number जैसे हम 70 को divide करेंगे तो 5 remainder आएगा और उसी number से 125 को divide करेंगे तो 8 remainder आएगा. तो नंबर largest नंबर कौन सा होगा वो हमें बताना है तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि नंबर है वो divide गरा है कि इसको 70 को और 125 को तो इनसे दोनों से बड़ा वो नंबर नहीं होगा तो यहाँ पर अपने दो option तो cut हो जाते हैं C और D क्योंकि यह नंबर 70 और 125 से बड़े हैं तो यह 70 को और इनको divide कैसे करेंगे नंबर छोटा होगा तभी तो इनको divide करेगा तो दो option तो अपने पास option के coding करें तो दो option तो सीधे ही cut हो जाएंगे अब बात आता है 65 की 65 से जब 70 को divide करते हैं तो हमें पता है कि 5 remainder आएगा बिल्कुल सही बात है ऐसे ही जब हम 65 से 125 को divide करेंगे तो अपने पास remainder कितना हैगा 65 तो 130 हो जाता है तो उस case में तो अपने पास यह divide नहीं होगा तो one time divide करने पर अपने पास 60 बचेगा यानि कि यह वाला option भी नहीं होगा अब बचा 13 13 से आप चेक करोगे कि 13 5 जा 65 तो 5 अपने पास remainder आ गया और ऐसे ही 13 से divide करेंगे तो 13 9 जा 117 होता है और 117 यानि कि 8 अपने पास remainder आ जाएगा तो option यह अपना 13 बिल्कुल सही हो जाएगा यादि option से करते तो इस तरीके से हम directly इसको solve कर सकते थे थोड़ा सा बस common sense लगाना था दूसरा तरीका क्या है कि जैसे कि मैं कहूं कि 13 है 13 को जब 4 से divide करते हैं तो जो remainder है remainder की बात कर रहे है remainder 4 3 जा 12 तो divide हो जाता तो 1 अपने पास remainder आ गया remainder कितना आया 1 है यदि 1 इसमें से हटा दे तो यह पूरा पूरा divide हो जाएगा तो इसी तरीके से 70 है 70 पूरा पूरा divide ही हो रहा 5 remainder आ रहे है तो 70 में से जब 5 को हटा देंगे तो अपने पास आजएगा 65 और 65 पूरा पूरा उस नंबर से divide हो जाएगा ऐसे ही 125 है 125 को उसी नंबर से divide करेंगे तो 8 को इसमें से हटा दे तो 117 आ जाता है और 117 उस नंबर से पूरा पूरा divide हो जाएगा यानि यह दोनों number किसी number से divide हो रहे हैं तो largest number बताना है जिससे यह दोनों divide हो जाएगा तो हमें HCF निकालना पड़ेगा तो HCF निकालने के अब आपके पास अलग-लग तरीके हैं या तो division method लगा ले या prime factorization कर ले तो यहां पर हम लोग 65 के factor कर लेते हैं तो यह अपने पास divide हो जाएगा 5 से 2 से तो होगा नहीं once place पे 5 है और 6 और 5 कितने होते हैं 11 तो 3 से भी divide नहीं होगा क्योंकि sum divided ही नहीं होता फिर आती है बात 5 की तो 5 से divide हो जाएगा once place पे 0 या 5 होने पर 5 से divide होता है 5 बन जा 5, 5 3 जा 15 और 13 prime number है तो 13 13 से divide हो जाएगा इसी तरीके से 117 यह 2 से divide नहीं होगा फिर बात आता है यह 3 की तो यहां पर 7 और 2 9 होते हैं तो 3 से यह divide हो जाएगा 3 3 जा 9 आ गया और यह 2 3 9 जा 27 यह वापस 3 से divide हो जाएगा 3 बन जा 3 और 3 3 जा 9 13 prime number है तो यह 13 से divide होगा अब HCF जो है किसका 65 और 117 का highest common factor दोनों के अंदर जो common आ रहा है वो 13 के अलावा कुछ भी नहीं है 13 के अलावा और कुछ होता तो उसको ले लेते दोनों को multiply कर लेते तो 13 है यानि कि अपना answer क्या आ जाएगा 13 तो 13 वो number है जिसे यदि हम लोग 70 को divide करेंगे तो अपने पास reminder 5 आ रहा है चेक कर लिया अपने ऐसा ही 13 से जब divide करेंगे 125 को तो अपने पास reminder कितना आ जाएगा 8 तो ये था इसका correct answer तो option से ज़्यादा बढ़िया इसको आसानी से हम लोग सिधे ही solve कर सकते हैं तो उमीद आप लोगों समझ में आ गया होगा तो मिलेंगे next video में thank you